Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों, आज के स्टूडियो में मध्य प्रदेश करंट अफेयर जून 2020 का डिस्कस करने वाले हैं। जून का वीडियो ये रहेगा स्पेशली। आपको पता है कि बहुत दिनों से इस चैनल पर वीडियो आपको नहीं मिल रहे थे, जिसका कारण भी आप बखूबी जानते ही हैं। देखिए, आपको बता देते हैं, जून का आज फर्स्ट वीडियो रहेगा करंट अफेयर में। इसके अलावा July और August का भी आपको बहुत जल्द मिल जाएगा अगर अच्छा रिस्पॉन्स और सपोर्ट आपका रहा तो। बाकी अगर आप January से अगर January से मई तक का जो करंट अफेयर है वो देखना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। प्लेलिस्ट वहाँ पर आपको दे रखी है लिंक में, तो उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप मंथली वीडियो जितने भी है आपके वो सारे आपको मिल जाएंगे और वहाँ से देख सकते हैं। तो January से मई तक कंप्लीट कर चुके हैं, बाकी जो बचे हुए हैं वो भी आपको जल्द से जल्द मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि मध्य प्रदेश जेल प्रहरी, मध्य प्रदेश पुलिस के एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा MPPSC की भी, तो आपको पूरे 50% का डिस्काउंट अभी चल रहा है टेस्ट सीरीज परचेस करने पर। आपको हमारे coupon code R O Y J zero five zero को यूज करना होगा। ये यूज करने पर पूरे 50% का आपको डिस्काउंट मिलेगा, जिसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आइए हम बिना टाइम वेस्ट के अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, फर्स्ट जो क्वेश्चन है आपको सामने सो रहा है, हाल ही में किसकी अध्यक्षता में मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड की सत्रहवीं बैठक संपन्न हुई है? और ये जो हुई है मुख्य सचिव की बैठक जो कि अध्यक्षता में हुई है, याद रखिएगा मुख्य सचिव। और मुख्य सचिव कौन है मध्य प्रदेश शासन में? तो ये है आपके इकबाल सिंह बैंस। इनका नाम आपको याद रखना है। 2 जून 2020 को ये बैठक मंत्रालय में संपन्न हुई है। ये आपको थोड़ा सा हिंट इसके बारे में याद रखना है। बाकी हम डिटेल में सभी क्वेश्चन को जानेंगे, सभी डेटा जितना भी करंट अफेयर है सबको डिटेल में भी हम जानेंगे, ताकि कोई भी क्वेश्चन आपका छूटे ना एग्जाम में। क्लियर है? तो देखिए, मुख्य सचिव श्री इकबाल सिंह बैंस की अध्यक्षता में हुई है 2 जून 2020 को मंत्रालय में। और मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड की कौन सी बैठक थी? है सत्रहवीं बैठक ये थी। और बैठक में मध्य प्रदेश की जैव विविधता का संरक्षण, संवर्धन, लाभ प्रभाजन के लिए कार्य योजना रणनीति 2018-30 को अनुमोदन भी यहाँ पर किया गया है। ये थोड़े से डिटेल आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, मध्य प्रदेश के मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल द्वारा विद्युत उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए कौन सा ऐप बनाया गया है? तो देखिए, यहाँ पर जो ऐप बनाया गया है इसका नाम है उपाय ऐप। ये जो है मध्य मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल द्वारा उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए बनाया गया है। क्लियर है? अब आपको एक हिंट क्वेश्चन आपके लिए दे देते हैं, क्वेश्चन ऑफ the day आपको क्लिक करना है। देखिए, यहाँ पर भोपाल आपका निकल कर आ रहा है, तो भोपाल जो संभाग है इसमें कितने जिले हैं ये आपको बताना है कि भोपाल संभाग के अंतर्गत कितने जिले आते हैं, कौन कौन से जिले, नाम भी आपको बताना है और नाम आप बताइएगा और ये टोटल भी बताइएगा, और आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना है कि कितने हैं। नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा उसमें हम जो कि यहाँ पर अनाउंस आपका करेंगे, August माह का जो वीडियो रहेगा उसमें बताएंगे किन किन लोगों ने सही जवाब इसका दिया है।
देखिए थोड़ा सा डिटेल में हम देख लेते हैं तो मध्य प्रदेश के मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल द्वारा विद्युत उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए उपाय ऐप लॉन्च किया गया है और इस ऐप के माध्यम से उपभोक्ता जो है प्रति माह बिजली की रीडिंग, ऑनलाइन शिकायत और ऑनलाइन भुगतान कर सकेंगे। तो ये फैसिलिटी उस ऐप में जो है दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कितना प्रतिशत तिवड़ा युक्त चना समर्थन मूल्य पर खरीदने का ऐलान किया गया है? तो मध्य प्रदेश सरकार ने दो प्रतिशत यहाँ पर तिवड़ा युक्त चना समर्थन मूल्य पर खरीदने की अनुमति प्रदान की, ऐलान किया गया है। और यहाँ पर थोड़ी सी और देखिए हम चीज़ें तो देखिए मध्य प्रदेश के कई क्षेत्र में किसानों को जो है चने में तिवड़ा होने के कारण अपनी फसल समर्थन मूल्य पर बेच पाने में मुश्किलें आ रही थी। इस संबंध में मध्य प्रदेश शासन ने केंद्रीय मंत्री से जो है कृषि मंत्री उनसे अनुरोध किया था और केंद्रीय मंत्री जो थे कृषि केंद्रीय मंत्री उनके द्वारा मध्य प्रदेश शासन को दो परसेंट तिवड़ा युक्त चना खरीदने की मंजूरी दे दी गई थी, इसलिए यहाँ पर यह ऐलान कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के उन्नयन के लिए मध्य प्रदेश के गृह मंत्री श्री नरोत्तम मिश्रा द्वारा मंजूरी दी गई है? तो ये जो मंजूरी दी है ये गृह मंत्रालय के द्वारा दी गई है, यानी गृह मंत्री के द्वारा दी गई नरोत्तम मिश्रा द्वारा। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा Sagar forensic science laboratory. Clear है चीज़ें? तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन सही जवाब रहेगा। डिटेल थोड़ी सी देखें तो देखिए मध्य प्रदेश के मंत्री हैं गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, इन्होंने सागर फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के उन्नयन के लिए मंजूरी दे दी है। ये उन्नयन जो है तेईस लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ लाख की राशि से किया जाएगा, जिसमें नए आधुनिक उपकरणों की खरीदने की भी यहाँ पर मंजूरी दी गई है, यानी इनकी यहाँ पर ये चल रही है खरीदने की भी, तो उसकी भी यहाँ पर ये पूरी चीज़ें की यहाँ पर ये उन्नयन की जो है मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले में मुख्यमंत्री श्री चौहान द्वारा 6 जून 2020 को दो कोयला खदानों का बटन दबाकर ई शुभारंभ किया गया है? और ये जो किया गया है ये छिंदवाड़ा जिले में किया गया है। थर्ड ऑप्शन आपका जो है सही जवाब इसका रहेगा। अब थोड़ी सी डिटेल देखें तो देखिए 6 जून को जो किया गया है मध्य प्रदेश के सीएम जो है आ, इनके द्वारा छिंदवाड़ा जिले के धनकसा और शारदा भूमिगत कोयला खदानों का शुभारंभ यहाँ पर किया गया है। और इन कार्य इस कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से दो केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और प्रहलाद जोशी जुड़े थे। और इन खदानों में इन खदानों से जो है 515 करोड़ रुपए का कैपिटल इन्वेस्टमेंट मध्य प्रदेश में होगा। इन खदान इन जो कोयला खदान है इनमें से जो कि इन से 1.4 यानी 1.4 लाख टन प्रतिवर्ष कोयले का उत्पादन होगा और 1000 लोगों को रोजगार भी इससे मिलने वाला है। और मध्य प्रदेश प्रतिवर्ष जो है दो सौ उनचालीस लाख टन कोयले का उत्पादन प्रतिवर्ष करता है, जहां प्रदेश का देश में चौथा स्थान कोयला उत्पादन में आता है। और इससे मध्य प्रदेश को जो है प्रतिवर्ष 2000 करोड़ रुपए का राजस्व भी मिलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा एफ आर बी एम के तहत राज्यों के कर लेने की सीमा को एस जी डी पी अर्थात राज्य सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत दिया गया है? ये जो दिया गया है पाँच प्रतिशत दिए गए। सेकेंड ऑप्शन आपका जो है सही जवाब इसका रहेगा। डिटेल अगर हम देखें तो देखिए केंद्र सरकार द्वारा राज्य को S S G D P के तहत तीन प्रतिशत कर्ज लेने की सीमा को बढ़ाकर दो परसेंट से बढ़ाकर यहाँ पर पाँच प्रतिशत कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए तीन प्रतिशत तक कर्ज लेने की सीमा को दो परसेंट से बढ़ाकर पाँच परसेंट कर दिया है और इससे मध्य प्रदेश की राज्य सरकार अठारह हजार नौ सौ तिरासी करोड़ रुपए का अतिरिक्त कर ले पाएंगे और इस बढ़े हुए दो परसेंट में जीरो पॉइंट पाँच तक अनटाइटल्ड जो ऋण लेने की अनुमति है, वहीं पर चार सुधार राज्य में करने पर वन पॉइंट फाइव परसेंट का अतिरिक्त कर राज्य सरकार ले सकेंगे। ये चार जो सुधार है निम्न है, कौन कौन से सुधार है आपको बता देते। पहला, राज्य में one nation one ration card system लागू करना। दूसरा, राज्य में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करना। तीसरा, सुधार शहरी निकायों में। चौथा, सुधार कृषि क्षेत्र में। तो ये चार सुधार यहाँ पर जो कि रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है, स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा अपने किए गए कार्यों की जानकारी के लिए अनियतकालीन अखबार जारी किया गया है, इसका नाम क्या है? इसका जो नाम है वो है अब पढ़ाई, आप पढ़ाई नहीं रुकेगी, यानी अब पढ़ाई जो है नहीं रुकेगी, ये यहाँ पर जो है ये इसका जो है नाम रखा गया है। याद रखिएगा, अब पढ़ाई नहीं रुकेगी, ये यहाँ पर निकल कर आ रहा है। डिटेल देखें तो देखिए स्कूल शिक्षा विभाग के प्रमुख जो है श्रीमती रश्मि अरुण समी, इनके द्वारा कहा गया है, इनके द्वारा ई अखबार अब पढ़ाई नहीं रुकेगी का विमोचन किया गया है और इस अखबार के माध्यम से स्कूल शिक्षा विभाग अपने द्वारा किए गए कार्यों को जनता के समक्ष भी रख सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश की जनता को विभिन्न योजनाओं के लिए बार-बार जानकारी न देना पड़े, इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार ने किस व्यवस्था की घोषणा की है? तो यहाँ पर ये जो योजना है इसका नाम है एकल नागरिकता डेटाबेस। तो सेकंड ऑप्शन सही जवाब रहेगा। डिटेल थोड़ी सी देख लेते, जरूरी हो सकती है। तो देखिए मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा प्रदेश की जनता को बार-बार विभिन्न योजनाओं की जानकारी न देनी पड़े, इसके लिए एकल नागरिकता डेटाबेस की व्यवस्था की घोषणा इन्होंने की है। इस योजना जो है यह योजना पहले से ही भारत के राजस्थान, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य में लागू भी है। यहाँ पर राजस्थान में यह योजना भामाशाह, तो वहीं आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में यह योजना प्रजा साधिकार के नाम से जानी जाती है। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों के चुनाव के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति गठित की गई है? तो ये जो समिति गठित की गई है ये शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में गठित की गई है। आपको थोड़ी सी डिटेल भी दे देते हैं। तो देखिए मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं, मध्य प्रदेश सामान्य प्रशासन विभाग के प्रभारी मंत्री भी हैं शिवराज सिंह चौहान। इनकी अध्यक्षता में मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों के चुनाव के लिए समिति गठित की गई है। इस समिति में सदस्य के रूप में आदिम जाति कल्याण मंत्री श्री मीना सिंह शामिल है और इस समिति का मंत्रालय संबंधित कार्य अपर प्रमुख सचिव सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा किया जाएगा। आपको बता दें, सामान्य प्रशासन विभाग भविष्य में किसी और को प्रदान करने पर वहां समिति का अध्यक्ष बन जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में पंजाब राज्य को पीछे पीछे छोड़कर देश में सर्वाधिक गेहूं उपार्जन करने वाला जो है राज्य कौन सा बन गया है? तो ये जो राज्य बना है ये बना है एमपी यानी मध्य प्रदेश बन गया है सबसे अधिक गेहूं खरीदने वाला राज्य। तो देखिए मध्य प्रदेश जो है वर्ष 2020 में गेहूं उपार्जन में देश का प्रथम स्थान इसने हासिल किया है, प्रथम पहला राज्य इसमें बन गया है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में लगभग एक करोड़ उनतीस लाख पाँच सौ मीट्रिक टन गेहूं का उपार्जन किया गया है। वहीं पंजाब राज्य द्वारा एक करोड़ सत्ताईस लाख चार सौ तीस मीट्रिक टन गेहूं के उपार्जन के साथ दूसरे स्थान पर ये पंजाब रहा है। और इस वर्ष मध्य प्रदेश का देश में कुल उपार्जन गेहूं उपार्जन में तैंतीस प्रतिशत हिस्सेदारी यहाँ पर है, जहां देश के कुल तीन करोड़ छियासी लाख चौवन हजार मीट्रिक टन गेहूं उपार्जन हुआ है। अगला क्वेश्चन आपका आता है, हाल ही में मध्य प्रदेश महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में किस वस्तु की उपलब्धता के लिए तेजस्विनी स्व सहायता समूह से करार किया गया है? तो ये जो किया गया है ये सैनिटरी नैपकिन के लिए किया गया है, याद रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब रहेगा। आपको थोड़े से डिटेल भी दे देते हैं। देखिए मध्य प्रदेश महिला बाल विकास विभाग द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में लॉकडाउन के समय में जो सैनिटरी नैपकिन महिलाओं को उपलब्ध कराने के लिए इन्होंने तेजस्विनी स्व सहायता समूह से करार किया है। और ये जो है सैनिटरी नैपकिन तेजस्वी सहायता समूह बनाकर महिला बाल विकास विभाग को प्रदान करेगी। और इस करार की वैधता जो है 15 जून 2020 से 31 जुलाई तक होगी। इसके वितरण के लिए विभाग ग्रामीण क्षेत्रों में आंगनवाड़ी केंद्रों पर उदिता कॉर्नर तैयार करेगा। और ये जो योजना है प्रारंभ में छः जिलों में चलाई जाएगी, जहां इसकी शुरुआत 15 जून 2020 को डिंडोरी जिले से होगी, यानी और आपका वहीं एक सितंबर 2020 से मंडला, बालाघाट, पन्ना, टीकमगढ़, छतरपुर में ये जो योजना है शुरू की जाएगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मध्य प्रदेश के मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी द्वारा अपने कर्मचारियों की उपस्थिति के लिए किस नाम से बायोमेट्रिक अटेंडेंस प्रणाली से के 10 जून 2020 से शुरुआत करने का निर्णय लिया गया है? तो ये जो लिया गया है ये लिया गया है यहाँ पर आपका प्रयास, याद रखिएगा। तो बायोमेट्रिक अटेंडेंस प्रणाली है ये प्रयास, इसका जो है यहाँ पर लॉन्च ये किया गया है, शुरुआत यहाँ पर की गई है। देखिए प्रयास का जो उद्देश्य है कार्यालय में सही समय पर कर्मचारी की उपस्थिति सुनिश्चित करना है, जिससे उपभोक्ताओं को अबाध्य सेवाएं सही समय पर मिल पाए। और मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण जो कंपनी है इन्होंने भोपाल, मध्य प्रदेश के भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर, चंबल संभाग के 16 जिलों में बिजली वितरित करती है। किन किन संभाग में? भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर और चंबल, इन संभाग के 16 जिलों में ये बिजली प्रदान करती है या वितरित करती है।
अगला क्वेश्चन आ रहा है, मध्य प्रदेश महिला बाल विकास विभाग द्वारा महिला हिंसा से सहायता व जागरूकता के लिए कौन सा कार्यक्रम आकाशवाणी पर चलाया जा रहा है? इस कार्यक्रम का नाम है संजीव संजीव मोबाइल इन कार्यक्रम। इसका नाम रखा गया है। डिटेल थोड़ी सी देख लेते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश महिला बाल विकास विभाग द्वारा महिला हिंसा की रोकथाम व सहायता के लिए सभी मध्य प्रदेश के आकाशवाणी केंद्रों पर संजीव फ़ोन इन कार्यक्रम चला रही है। इसमें महिला हिंसा रोकथाम, सहायता और हेल्पलाइन नंबर संबंधित प्रश्नों का जवाब दिया गया है और ये कार्यक्रम आकाशवाणी पर निश्चित जो है दिन सुबह दस ग्यारह के बीच में प्रसारित होता है और ये आपको यहाँ पर जो कि मोबाइल नंबर भी दिए गए हैं। हाल ही में 10 जून 2020 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कुशल प्रवासी श्रमिकों के लिए कौन सा पोर्टल का जो है शुभारंभ इन्होंने किया है। इस पोर्टल का नाम है रोजगार सेतु पोर्टल। याद रखना है, इसके ऊपर स्पेशली हमने वीडियो भी बनाया था, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। आपको वीडियो मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसकी भी लिंक मिल जाएगी। MP Current Affairs वाले जो प्लेलिस्ट उसमें जाकर देख सकते हैं। देखिए डिटेल अगर हम देखें थोड़ी सी तो 10 जून 2020 को कुशल प्रवासी मजदूरों और व्यापारियों को जोड़ने के लिए, जिससे कुशल प्रवासी मजदूरों को रोजगार मिल सके, इस पोर्टल का शुभारंभ मुख्यमंत्री जी के द्वारा किया गया है। और मध्य प्रदेश जो भारत का पहला राज्य है जहां पर कुशल प्रवासी मजदूरों का सर्वे पूर्ण कराया गया है। इस पोर्टल का उद्देश्य कुशल प्रवासी श्रमिकों को रोजगार की जानकारी उपलब्ध कराना है और पहले ही दिन पोर्टल से उनासी कुशल प्रवासी मजदूरों को रोजगार भी मिला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निष्ठा विद्युत मित्र योजना शुरू की गई है, इसका संबंध किससे है? तो देखिए इसका जो संबंध है वो है महिला स्व सहायता समूह से इसका संबंध रहा है। याद रखिएगा, थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं। तो देखिए मध्य प्रदेश की मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने निष्ठा विद्युत मित्र योजना शुरू की है और ये जो योजना है इसको कंपनी के कार्य क्षेत्र भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर और चंबल संभाग के सभी सोलह जिलों की ग्राम पंचायतों में लागू ये की जाएगी। और इस योजना के अंतर्गत चयनित महिला स्व सहायता समूह की महिलाओं को निष्ठा विद्युत मित्र की उपाधि दी जाएगी। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, पुलिस विभाग के एडीजी द्वारा इंस्पेक्टर रैंक से कांस्टेबल रैंक के पुलिसकर्मियों के तबादले के लिए किस स्तरीय तबादले बोर्ड के गठन का ऐलान किया गया है? तो ये जो किया गया है ये यहाँ पर आपका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा संभाग स्तरीय तबादला बोर्ड। तो आपका जो है फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब यहाँ पर हो जाता है। डिटेल थोड़ी सी हम देख लेते हैं क्योंकि काफ़ी आईएमपी डिटेल होती है। देखिए पुलिस विभाग के जो एडीजी हैं इनके इन्होंने दिशा निर्देश पुलिस विभाग के इंस्पेक्टर और कांस्टेबल रैंक के जो पुलिस अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनके तबादले के लिए संभागीय स्तर तबादला बोर्ड का गठन किया जाएगा, ऐसा इन्होंने जो है दिशा निर्देश दिए। और इस बोर्ड में आईजी लेवल का अधिकारी अध्यक्ष होता है, डीआईजी और एसपी रैंक के अधिकारी सदस्य होंगे जो संभाग स्तर पर तबादले कर निर्णय लेंगे। और इसके पूर्व पुलिस मुख्यालय पर ही जो है पुलिस स्थापना बोर्ड जहाँ था, जहाँ पर जोनल पुलिस स्थापना बोर्ड पोस्टिंग को लेकर स्वतंत्र होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के गृह लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने किस स्थान पर 100 बिस्तर के अस्पताल बनाने की घोषणा की है? इन्होंने की है डबरा में। डबरा आपको याद होगा, डबरा याद रखिएगा। और थर्ड ऑप्शन इसका सही जवाब रहेगा। डिटेल हम थोड़ी सी देख लेते हैं ताकि आपको भी हिंट मिल पाए। देखिए, मध्य प्रदेश के मंत्री हैं ये गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा। इन्होंने डबरा क्षेत्र के वासियों को बेहतर स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध हो सके इसके लिए डबरा में 100 बिस्तरों के अस्पताल बनाने की घोषणा की है। डबरा में इस अस्पताल का निर्माण लगभग साढ़े छः करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश शासन में सफाई कर्मियों की बीमा राशि में कितने प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है? तो देखिए, अभी हाल ही में जो ये की गई है इसमें 100% की वृद्धि कर दी गई है। याद रखिएगा, आपका जो है फोर्थ ऑप्शन सही जवाब इसका रहेगा। डिटेल थोड़ी सी हम देख लेते हैं क्योंकि डिटेल काफ़ी आईएमपी होती है। तो देखिए, मध्य प्रदेश शासन ने सफाई कर्मचारियों की बीमा राशि में 100% की वृद्धि करने का निर्णय लिया है। इस प्रकार बीमा की जो राशि है पचास हज़ार थी, अब वहाँ एक लाख की बीमा राशि दो लाख मध्य प्रदेश शासन द्वारा जो है कर दी जाएगी। इस फैसले से मध्य प्रदेश के सोलह हजार से अधिक सफाई कर्मियों को लाभ भी होगा। भारत और चीन सीमा विवाद में मध्य प्रदेश में से सर्वोच्च बलिदान देने वाले सैनिक श्री दीपक सिंह किस जिले के निवासी हैं? और ये जो दीपक सिंह है, ये जो निवासी है, ये रीवा के निवासी है, याद रखिएगा। सेकंड ऑप्शन सही जवाब रहेगा। डिटेल थोड़ी सी देख लेते हैं। देखिए, 15 जून 2020 को मध्य रात्रि भारत और चीन के सैनिकों के बीच खूनी झड़प हुई थी 15 जून को, जिसमें भारत के 20 वीर सैनिकों ने सर्वोच्च बलिदान दिया था। इसमें मध्य प्रदेश के सैनिक श्री दीपक सिंह जी शामिल थे। दीपक सिंह रीवा जिले के फरेदा गांव के निवासी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश शासन की कोविड मित्र योजना के तहत कोविड मित्र कोरोना वायरस का सर्वे कौन से मोबाइल ऐप से करेंगे? तो ये जो मोबाइल ऐप है इसका नाम है सार्थक मोबाइल ऐप। याद रखिएगा, सार्थक मोबाइल ऐप इसका नाम रखा गया है इन्होंने। और यहाँ पर ये जो करेगा, ये क्या करेगा, सर्वे करेगा कोविड नाइन्टीन का। तो मध्य प्रदेश शासन के द्वारा ये किया गया है कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए। और इस योजना में बस्ती या नगर के में स्वास्थ्य परीक्षण सर्वे कराया जाएगा, जिसमें जिस क्षेत्र में वह निवासी जो स्वैच्छिक रूप से सर्वे के लिए तैयार है उन्हें कोविड मित्र की उपाधि दी जाएगी। थर्मल स्क्रीनिंग मशीन भी दी जाएगी जिससे वह सर्वे कर सके। और इस सर्वे में सार्थक मोबाइल ऐप का भी इस्तेमाल जो है किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत सरकार पंचायती राज मंत्रालय द्वारा पंचायतों के राष्ट्रीय अवार्डों की घोषणा की गई है। मध्य प्रदेश की कितनी ग्राम पंचायतों को यह अवार्ड जो है मिला है? तो मध्य प्रदेश के पंद्रह ग्राम पंचायतों को यह अवार्ड मिला है। डिटेल देख लेते हैं। देखिए, भारत सरकार के द्वारा ग्राम जो कि पंचायतों के राष्ट्रीय अवार्डों की जो घोषणा की गई है, इसमें पंद्रह जो है पंचायतों को अवार्ड मिला है मध्य प्रदेश की। इन पंद्रह पंचायतों में दो जिला पंचायत, दो जनपद पंचायत और ग्यारह ग्राम पंचायत शामिल हैं। जिला पंचायत में नीमच और मंदसौर जिला पंचायत को पुरस्कार मिला है। वहीं जनपद पंचायत में आलोट, होशंगाबाद जनपद पंचायत को पुरस्कार मिला है और इन सभी पंचायतों को सेवाओं के बेहतर प्रदान जो कि बेहतर प्रदान करने पर दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार जो है दिया गया है। तो ये डिटेल आप याद रखिएगा, थोड़ी सी हो सकता है आप सामने निकल कर आ जाए। मध्य प्रदेश राज्यसभा चुनाव 2019 जो कि 19-20 जून 2020 को संपन्न हुआ है। इसमें सर्वाधिक मतों के साथ किसने विजय प्राप्त की है? तो इसमें सर्वाधिक मतों के साथ जो विजय प्राप्त की है वो दिग्विजय सिंह ने की है। फर्स्ट ऑप्शन आपका जो है सही जवाब रहेगा। डिटेल हम देख लेते हैं। तो देखिए, मध्य प्रदेश की तीन राज्यसभा सीटों पर राज्यसभा चुनाव 2020-19 जो कि बीस राज्यसभा जो चुनाव है 2020 ये 19 जून 2020 को संपन्न हुआ है। और इसमें जो है दो सीटें बीजेपी, एक सीट कांग्रेस को प्राप्त हुई है। विजयी उम्मीदवारों में कांग्रेस से दिग्विजय सिंह को जो है सर्वाधिक मत यानी सत्तावन मतों से जो कि जीते हैं ये। वहीं बीजेपी के जो ज्योतिरादित्य सिंधिया छप्पन वोट से जीते हैं। बीजेपी में ही सुमेर जी सिंह जो सोलंकी थे उनको पचपन वोटों के साथ यहाँ पर जीत हुई है। इसके अलावा कांग्रेस के द्वितीय उम्मीदवार थे फूल सिंह बरैया, ये छत्तीस ही वोट प्राप्त कर सके और चुनाव हार गए। चुनाव में विजय के लिए बावन वोट जो है आवश्यक थे, तो ये छत्तीस ही ला पाए थे। और इनमें श्री सुमेर सिंह जो सोलंकी नए चेहरे हैं और जो पूर्व में इतिहास के प्रोफेसर रहे, साथ ही राष्ट्रीय सेवा योजना में बड़वानी के पूर्व जिला संगठक भी रह चुके ये हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, केंद्र सरकार द्वारा प्रवासी श्रमिकों के लिए शुरू की गई महत्वाकांक्षी योजना गरीब कल्याण रोजगार योजना के तहत मध्य प्रदेश के कितने जिले शामिल इसमें हैं? तो इसमें जो है मध्य प्रदेश के जो जिले की अगर हम बात करें तो टोटल 24 जिले इसमें शामिल है मध्य प्रदेश के। सेकंड ऑप्शन आपका सही जवाब रहेगा। और 20 जून 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रवासी मजदूरों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए गरीब कल्याण रोजगार योजना शुभारंभ बिहार के खड़गिया, खगड़िया जो जिले हैं इससे किया गया है। इस योजना में पचास हजार करोड़ रुपए की धनराशि खर्च की जाएगी और इस योजना के अंतर्गत देश के छह राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, राजस्थान के 116 जिले शामिल किए गए, जहां पच्चीस हजार से ज़्यादा श्रमिक पहुंचे हैं। और इस योजना के अंतर्गत प्रवासी मजदूरों को 125 दिन का रोजगार दिया जाएगा और जिसके लिए 25 कार्य क्षेत्रों जैसे सामायिक स्वच्छता, सामुदायिक स्वच्छता परिसर, राष्ट्रीय राजमार्ग में काम आदि का जो है ये भी दिया जाएगा। और मध्य प्रदेश के जो 24 जिले इस योजना में शामिल है वह कौन कौन से वो भी आपको बता देते हैं। बालाघाट, झाबुआ, टीकमगढ़, छतरपुर, रीवा, सतना। इसके अलावा आपको और बताएं हम तो सागर और पन्ना, भिंड, अलीराजपुर, बैतूल, खंडवा, शहडोल, धार, डिंडोरी, कटनी, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, खरगोन, शिवपुरी, बड़वानी, सीधी और सिंगरौली, ये जो है 24 जिले इसमें शामिल किए गए हैं।
अगला क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश की सरकार किस सिद्धांत पर कोरोना वायरस से जंग लड़ रही है? तो ये जो लड़ रही है आईआईटीटी जो कि ये जो सिद्धांत है इस पर लड़ रही है, आइडेंटिफिकेशन, आइसोलेशन, टेस्टिंग, ट्रीटमेंट। आपको इसका फुल फॉर्म भी याद रखना है, हो सकता है आपके एग्जाम में निकल कर आ जाए, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। Identity, identification, isolation, testing, treatment हो सकता है आपको याद हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार द्वारा केंद्र के नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए किसकी अध्यक्षता में राज्य ब्रॉडबैंड समिति का गठन किया गया है? ये जो गठन किया गया है ये मुख्य सचिव जो है मध्य प्रदेश शासन में उनकी अध्यक्षता में किया गया है, याद रखिएगा, और उनका नाम आपको बता चुके हैं हम। देखिए राज्य शासन के जो मुख्य सचिव है इकबाल सिंह बैस, इनकी अध्यक्षता में ये जो है राज्य ब्रॉडबैंड समिति की गठन हुआ है। और ये जो समिति है प्रदेश के में केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन के प्रभावी क्रियान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए सुझाव देगी और कार्यों का मूल्यांकन भी करेगा। इस समिति के प्रत्येक तीन माह में बैठक का आयोजन करेगी। नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन क्या है ये आपको सबसे पहले बताते हैं। देखिए इस योजना, ये जो योजना 2019 में शुरू की गई थी, ये योजना राष्ट्रीय डिजिटल संचार नीति 2018 का हिस्सा है और नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन के तहत सभी ग्राम पंचायतों को 2022 तक ब्रॉडबैंड से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। इसके साथ ही साथ देश की दो लाख पचास हजार ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जो है जोड़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, मध्य प्रदेश महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा किस माध्यम से आंगनवाड़ी केंद्रों की गतिविधियों की निगरानी की जा रही है? ये जो की जा रही है कॉमन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के माध्यम से की जा रही है, याद रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब रहेगा सी ए एस। मध्य प्रदेश के महिला बाल विकास विभाग द्वारा आंगनवाड़ी केंद्रों की गतिविधियों की निगरानी के लिए कॉमन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बनाया गया है। इसके लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता को एक फ़ोन और एक सिम प्रदान की गई है। एप्लीकेशन में सभी बच्चे, गर्भवती एवं धात्री माताओं के नाम दर्ज होते हैं और जिन्हें सही सेवाएं उपलब्ध हो रही है या नहीं, इसकी निगरानी जो है वहाँ पर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री श्री चौहान द्वारा कोरोना वायरस के विरुद्ध प्रदेश में एक July 2020 से कौन सा अभियान चलाने का ऐलान किया गया है? तो ये जो आपका जो अभियान है इसका नाम है किल कोरोना अभियान। सेकेंड ऑप्शन आपका सही जवाब रहेगा। मुख्यमंत्री श्री चौहान द्वारा कोरोना वायरस के नियंत्रण के लिए एक July 2020 को पूरे प्रदेश में किल कोरोना अभियान चलाने का निर्णय लिया गया है और इस अभियान में प्रदेश में डोर टू डोर सर्वे किया जाएगा, जिसमें आम जन और कोविड मित्र का सहयोग भी लिया जाएगा और इस अभियान की शुरुआत जो है भोपाल जिले से की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार की पंचायती राज मंत्रालय द्वारा ई पंचायत पुरस्कार की द्वितीय श्रेणी की में मध्य प्रदेश राज्य को कौन सा पुरस्कार यहाँ पर मिला है, ये आपको बताना है। इसका जो सही जवाब रहेगा वो क्या रहेगा, जल्दी से क्लिक करिएगा। तो इसमें देखिए यहाँ पर जो सही जवाब रहेगा वो प्रथम पुरस्कार रहेगा, याद रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब आपका हो जाता है।
डिटेल थोड़ी सी देखें तो पंचायत राज मंत्रालय द्वारा मध्य प्रदेश को ई पंचायत पुरस्कार 2020 की द्वितीय श्रेणी में प्रथम पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार पंचायतों में सूचना संचार प्रौद्योगिकी बेहतर बनाने के उपयोग के लिए दिया जाएगा और इसमें द्वितीय पुरस्कार छत्तीसगढ़ को मिला है। आपको बता दें कि प्रदेश की पंचायतों द्वारा योजनाओं के ऑनलाइन क्रियान्वयन तथा ऑनलाइन आई के लिए भारत सरकार पंचायती राज मंत्रालय के विभिन्न ऑनलाइन एप्लीकेशन की P F M S, e Gram Swaraj portal, local government directory आदि के साथ साथ विभागीय पंचायत दर्पण पोर्टल का उपयोग बेहतर तरीके से यहाँ पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश राज्य शासन द्वारा गरीब कल्याण रोजगार योजना के प्रदेश में प्रभावी क्रियान्वयन तो किसकी अध्यक्षता में राज्य स्तरीय समिति जो है गठित की गई है? तो ये जो गठित की गई है ये यहाँ पर गठित की गई है मुख्य सचिव की अध्यक्षता में। राज्य सरकार द्वारा ये जो गरीब कल्याण योजना है इसकी समिति के लिए इकबाल सिंह बेस की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय समिति गठित की गई है और इस समिति के सदस्य सचिव पंचायत ग्रामीण विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य शासन द्वारा 26 जून 2020 को मध्य प्रदेश प्रवासी श्रमिक आयोग का गठन किया गया है। इसका कार्यकाल कितने वर्षों का है? तो इसका जो कार्यकाल है दो वर्षों का है, याद रखिएगा। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, मुख्यमंत्री श्री चौहान ने के दिशा निर्देश पर 26 जून 2020 यहाँ पर देखिए ये जो है इसकी डिटेल थोड़ी सी, तो दो वर्षों का इसका कार्यकाल होगा। अध्यक्ष राज्य शासन द्वारा जो कि नामांकित व्यक्ति होगा और इस योजना में राज्य शासन द्वारा नामांकित दो सदस्य होंगे। इस प्रकार की संरचना वन प्लस टू की होगी। और श्रम विभाग द्वारा बताया गया है कि आयोग का कार्य क्षेत्र संपूर्ण मध्य प्रदेश होगा। ये जो डिटेल है आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी I am P हो सकती है। हाल ही में मध्य प्रदेश की बेटी भारतीय वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर के पद पर नियुक्त हुई है। इनका नाम क्या है आपको बताना है। इनका नाम है अंचल गंगवाल। तो थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब रहेगा। डिटेल तो थोड़ी सी देख लेते हैं। देखिए मध्य प्रदेश की बेटी अंचल गंगवाल भारतीय वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर बनी है और ये मध्य प्रदेश के नीमच जिले की निवासी हैं। इनका नाम आपको याद रखना है, जिले का नाम भी आपको याद रखना है, हो सकता है पूछ लिया जाए। सत्ताईस July 2020 को स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कौन सी योजना छात्रों के लिए प्रारंभ करने की घोषणा की गई है? तो ये योजना है हमारा घर हमारा विद्यालय। सेकेंड ऑप्शन सही जवाब आपका रहेगा। डिटेल थोड़ी सी हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा इनकी जो सचिव है स्कूल शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव, इनका नाम है श्रीमती रश्मि अरुण शर्मा। और इनके द्वारा 27 July 2020 को फेसबुक लाइव के द्वारा हमारा घर हमारा विद्यालय योजना को शुरू किया गया है। और ये जो योजना है जो है यहाँ पर ये योजना है कक्षा एक से कक्षा आठ तक के विद्यार्थियों के लिए होगी। इस योजना के तहत घर में ही बच्चों के लिए स्कूल जैसा माहौल बनाया जाएगा, जिसमें माता पिता सुबह दस बजे स्कूल के ही जैसे घंटी बजाकर विद्यालय प्रारंभ और दोपहर दो बजे घंटी बजाकर अवकाश की घोषणा करेंगे।
फेसबुक लाइव के माध्यम से ही सोमवार शुक्रवार विषय अनुसार अध्ययन होगा। वहीं शनिवार को मनोरंजन संबंधित कक्षाएं भी आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि केंद्र सरकार द्वारा किस राज्य के राज्यपाल को मध्य प्रदेश राज्य के राज्यपाल का जो कि के पद का अतिरिक्त प्रभार यहाँ पर दिया गया है। तो इसका सही जवाब आप करेगा फोर्थ ऑप्शन, याद रखिएगा। डिटेल थोड़ी सी हम देख लेते हैं, काफ़ी आईएमपी है। तो देखिए उत्तर प्रदेश के राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल है, इनको मध्य प्रदेश के राज्यपाल श्री लालजी टंडन का स्वास्थ्य खराब होने के कारण मध्य प्रदेश राज्यपाल जो है यहाँ पर अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया है। देखिए राज्यपाल जो है थे लालजी टंडन, इनका निधन हो गया है, तो ये जो है मध्य प्रदेश के राज्यपाल बना दी गई है, अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया है, यानी अतिरिक्त प्रभार ये इनके पास है। आनंदीबेन पटेल जो है वर्तमान में अब मध्य प्रदेश की राज्यपाल है। क्लियर है। और यहाँ पर देखिए राज्यपाल भी ये पहले भी रह चुकी हैं और इन्होंने जो है श्री ओम प्रकाश जो कोहली इनका स्थान लिया था, एक January 2018 को ये बनी थी और वहाँ पर 20 July 2019 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल के पद से मुक्त होते हुए उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल है ये बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 July 2020 को मध्य प्रदेश के कृषि मंत्री कमल जो पटेल है इन्होंने किस जिले में बलवाड़ी सब्जी मंडी का ई शुभारंभ किया है? तो इसका जो सही जवाब रहेगा वो खरगोन जिला रहेगा, थर्ड ऑप्शन सही जवाब रहेगा। डिटेल थोड़ी सी हम देख लेते हैं। तो देखिए डिटेल में हम देखें तो 29 July June 2020 को कृषि मंत्री जो है कमल पटेल इनने खरगोन जिले के बलवाड़ी सब्जी फल फल सब्जी मंडी का शुभारंभ किया है और 8 करोड़ 30 लाख की लागत से निर्मित मंडी प्रथम चरण का लोकार्पण किया है। 13 करोड़ रुपए की लागत से द्वितीय चरण का निर्माण होगा। मध्य प्रदेश के किस जिले में प्रवासी श्रमिकों के द्वारा स्कूल को Vande Bharat express way train school का जो है स्वरूप दिया गया है? इसका सही जवाब आपका रहेगा, याद रखिएगा सतना जो है सही जवाब इसका रहेगा। सतना जिला जो है यहाँ पर आपका सही जवाब रहेगा, सतना जिला और जिगनहट ग्राम, ये आप स्पेशली याद रखिएगा। और आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी काफी आईएमपी। हाल ही में मध्य प्रदेश के वन विभाग में वन बल प्रमुख का पद किसके द्वारा ग्रहण किया गया है? तो ये जो पद ग्रहण किया है श्री राजेश श्रीवास्तव जी के द्वारा जो है ग्रहण किया गया है। डिटेल थोड़ी सी हम देख लेते हैं। तो देखिए ये भारतीय वन से के उन्नीस सौ चौरासी बेस के वन अधिकारी हैं और पूर्व में प्रधान मुख्य वन संरक्षक के पद पर पदस्थ थे और इन्होंने जो है उन्नीस सौ छियासी में पन्ना उत्तर सामान्य वन मंडल से अपनी सेवाएं प्रारंभ की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Madhya Pradesh metro rail corporation limited Bhopal के संचालक वित्त के पद पर किसकी नियुक्ति की गई है? तो इसके पद पर जो नियुक्ति की गई है वो सुषमा दुबे की की गई है, doctor Sushma Dubey. Second option आपका सही जवाब रहेगा। डिटेल थोड़ी सी देख लेते हैं। तो देखिए प्रमुख सचिव नगरीय विकास आवास श्री नीतीश व्यास के आदेश जारी कर यह जो नियुक्ति की है। डॉक्टर सुषमा दुबे वर्तमान में राज्य शासन के में वित्त सलाहकार नागरिक विकास आवास विभाग में है। अब यह दोनों पद ये जो है ये संभालेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा इंदौर कमिश्नर के पद पर किसकी नियुक्ति की जो कि की गई है? तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब रहेगा वो डॉक्टर पवन कुमार शर्मा आपका सही जवाब रहेगा। डिटेल देख लेते हैं। तो देखिए डिटेल इतनी ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन संस्था भोपाल के महानिदेशक किसे बनाया गया है? तो इसके जो आपके बनाए गए हैं सुशासन, अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन संस्था भोपाल के जो है महानिदेशक मनीष रस्तोगी, इनको बनाया गया है मनीष रस्तोगी, याद रखिएगा। और आपको थोड़े से डिटेल इनके बारे में देंगे क्योंकि काफ़ी आईएमपी है। देखिए अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन संस्था जो है भोपाल के नए महानिदेशक राज्य शासन द्वारा श्री मनीष रस्तोगी अतिरिक्त प्रभारी इनको बनाए गए। ये वर्तमान में राज्य शासन में प्रमुख सचिव मुख्यमंत्री, प्रमुख सचिव लोक सेवा प्रबंधक विभाग अतिरिक्त प्रभार इनके पास था। तो इनको जो है अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन संस्था का अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया है महानिदेशक के पद का। तो ये आप याद रखिएगा। और देखिए यहाँ पर हमने जो क्वेश्चन जो कि यहाँ पर देखे वो फोर्टी प्लस क्वेश्चन देखे, यानी चालीस क्वेश्चन तो देखे, इसके अलावा डिटेल भी हमने कुछ दिए ताकि आपको जो है पूरी जीके जो कि इनके अलावा जो क्वेश्चन के वो करंट अफेयर जो है उनसे रिलेटेड फैक्ट है वो भी पता चल गए होंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो आप अगर आप जानना चाहते हैं July माह का तो वो भी आपके लिए जल्दी से जल्दी लेने लेके आने की कोशिश करेंगे। उसके लिए भी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और वीडियो अच्छा लगा है तो नीचे एक जरा सा अच्छा सा प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।